नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का shikshapravah में। तो दोस्तों, मैं करुणा आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ क्लास इलेवेंथ का गृह विज्ञान यानी कि होम साइंस का प्रैक्टिस पेपर, जो कि अपलोड किया है डीओई ने। तो बेटा ये जो आपका प्रैक्टिस पेपर है, इसी पैटर्न पर आपका जो फाइनल एग्ज़ाम है इलेवेंथ क्लास का वो होने वाला है। तो कितने नंबर का आएगा? तो मैक्सिमम मार्क्स होंगे थर्टी फाइव और दो घंटे का समय बेटा इसके लिए आपको दिया जाएगा। जो आपके लिए इसमें सामान्य निर्देश डीओई ने दी है वो ये है कि आपके जो प्रश्न पत्र हैं उस पर तेरह प्रश्न हैं और सभी प्रश्न करना कंपलसरी है, यानी कि अनिवार्य है। प्रश्न पत्र को तीन खंडों में बेटा यहाँ पर बांटा गया है, का, खा और गा में। खंड का में एक से सात तक प्रश्न हैं जो कि दो अंक वाले हैं और खंड गा में आठ से दस तक प्रश्न हैं जो कि तीन अंक वाले हैं और खंड गा में ग्यारह से तेरह चार प्रश्न हैं जो कि चार अंक के होंगे। कुछ प्रश्नों के अंदर आपको आंतरिक विकल्प भी दिए गए हैं, यानी कि ऑप्शन दिया गया है और करके, है ना, ऊपर वाला प्रश्न नहीं आता तो उसका नीचे वाला प्रश्न आप कर सकते हैं। तो बेटा पेपर शुरू करने से पहले अगर आप shikshapravah पर नए हैं तो shikshapravah को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। शुरू करते हैं बेटा आपका खंड आ, जिसके अंदर पहला प्रश्न जो यहाँ पर आपको दिया गया है वो है जॉन एक कॉलेज हॉस्टल में रहने जा रहा है, उसे कपड़ों की देखभाल और संग्रह करने की चार सावधानी के बारे में बताइए। बहुत से बच्चे हैं जो कि इंग्लिश मीडियम वाले हैं और बहुत से बच्चे हैं जो कि हिंदी मीडियम में होम साइंस को पढ़ रहे हैं। तो ये जो पेपर है आपका हिंदी इंग्लिश में दिया गया है क्वेश्चंस, और जो इसका सॉल्यूशन है बेटा वो आपको इंग्लिश मीडियम में यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। तो John is going to stay in a college hostel, explain to him about four precautions to be taken for the care and storage of garments. दो नंबर में बेटा ये क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है। इसका सॉल्यूशन बच्चे यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो इसका सॉल्यूशन डीओई ने दिया है, कोई दो बेटा आपको देनी है यहाँ पे, या कोई चार आप अगर देते हैं तो आधा आधा नंबर की आपको दी जाएगी। तो सबसे पहले क्या है, wash clean and dry, ensure no moisture before they are packed and stored away. Second points में आप लिख सकते हैं, woollen should be brushed well and dry clean before they are stored. Third, all stains and starch should be removed before storing. The shelves, boxes or closets chosen for storing should be clean, dry and insect free, away from dust and dirt. Pack loosely in cupboards or trunks to compact and tight packing may result in permanent creases at the folds of the fabric.
Put insects repellents like naphthalene ball, neem leaves, E T C. तो बेटा ये छः पॉइंट्स आपको यहाँ पर दे रखे हैं और इसके अंदर से आप कोई भी चार पॉइंट्स यहाँ पर लिख सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन जो यहाँ पर आपका दो नंबर के लिए है वो है बेटा, स्वच्छता और स्वास्थ्य कल्याण के पैमाने पर उच्च श्रेणी में रखे गए व्यक्तियों में कौन से चार गुण सामान्य रूप से पाए जाते हैं? इंग्लिश में अगर इसी क्वेश्चन को अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो which four qualities are commonly found in the persons rated high on the wellness and wellbeing profile. इसका आंसर बेटा यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो बेटा आपकी स्क्रीन पर ये है इसका आंसर। इसके अंदर भी आप चार पॉइंट्स लिख सकते हैं, क्वालिटीज़ बता सकते हैं जिससे कि person rated high on the wellness and wellbeing profile. First, high self esteem, a positive outlook and a sense of purpose. Second है बेटा a strong sense of personal responsibilities and commitment. Third में good sense of humour. Fourth, concern for others, a respect for the environment, a physically fit and integrated healthy lifestyle, absence of addictive behaviors, a capacity to cope with life's changes, an ability to continue to learn, a capacity to love and ability to nurture, and ability for effective communication. तो बेटा ये हो जाएगा आपके कोई भी चार पॉइंट आप इसमें से लिख सकते हैं, आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड बेटा हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बेटा आपसे पूछा गया है, मयंक के माता-पिता को बच्चे के पालन पोषण में स्नेहोमुखी अनुशासनात्मक दृष्टिकोण अपनाने के लिए आप कौन से चार तरीके सुझाएंगे? इंग्लिश में What four ways will you suggest to Mayank parents to adopt for affection oriented disciplining approach in child rearing? इस क्वेश्चन का आंसर अगर बेटा आपको नहीं आता है तो आपको एक विकल्प यहाँ पर दिया गया है, जैसे कि Preeti has become a new mother just a week ago. Explain to her the sequence of motor development of a child from birth to six month of age. यानी कि प्रीति अभी एक सप्ताह पहले ही माँ बनी है, उसे जन्म से लेकर छः माह तक की आयु के बच्चे के क्रियात्मक विकास के क्रम को समझाना है। दो नंबर में प्रश्न है बेटा, अगर आप इसका अ, पहले वाला करते हैं तो दूसरा छोड़ देंगे और दूसरे वाला करते हैं तो पहला छोड़ देंगे। तो पहले देख लेते हैं ऊपर वाले का आंसर। तो four way to adopt the affection oriented disciplining approach in child rearing कौन-कौन से हो सकते हैं? तो first, parents should explain to the children about the consequences of their actions.
and reason with them and to prevent them from doing unsuitable actions. Second, parents should be firm in their discipline but are affectionate and gentle with the child. Third, parents must themselves model show the qualities they wish the children should have. Parents should not use punishment to discipline the child and use explanation to point out desirable behavior. चारों में से कोई भी पॉइंट्स आप लिख सकते हैं, मतलब चारों ही लिखने रहेंगे क्योंकि चार पॉइंट्स तो आपको देने ही रहेंगे। और इसके अंदर जो और वाला विकल्प वाला है उसका आंसर आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक टेबल के थ्रू यहाँ पर समझाया हुआ है, बहुत अच्छे से समझाया है। मोटर डेवलपमेंट माइलस्टोन्स यानी कि birth 3 month, lifting and holding the head. Second, newborn जो है, newborn can move their head from side to side slightly, ठीक है, मतलब वो सिर्फ अपना हेड, अपना सिर घुमा सकता है धीरे धीरे। फर्स्ट मंथ में they can raise their hand. एक महीने का जब बच्चा हो जाता है तो वो अपना हेड यानी कि अपने सिर को थोड़ा सा उठा सकता है। सेकेंड मंथ का baby they can also lift their chest while lying on stomach. पेट के सहारे जब वो लेटा है तो वो अपने छाती को थोड़ा सा उठा सकता है। तीसरे महीने में बच्चा the infant begins to hold her his head and this is a major milestone in development. If the child is unable to do this even by the age of 6 months, it shows that there is delay in development. 4 से 6 महीने का बच्चा can roll over from back to stomach and stomach to back, यानी कि वो पलटने लगता है खुद को। ठीक है बेटा, तो ये था आपका और वाला आंसर। अब हम देखेंगे हमारा क्वेश्चन नंबर 4 क्या पूछा गया है। तो give reason for the following, the baby should be breast fed immediately after birth. B, besides energy, children up to 1 year must get adequate protein, calcium and iron. यानी कि कारण बताने हैं आपको किसके, शिशु के जन्म के तुरंत बाद स्तनपान कराना चाहिए, इसको एक्सप्लेन करना है, यानी कि माँ का दूध पिलाना चाहिए। सेकंड है, ऊर्जा के अतिरिक्त 1 वर्ष तक के बच्चों को पर्याप्त प्रोटीन, कैल्शियम और लौह तत्व अवश्य मिलने चाहिए। तो इसका आंसर देख लेते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर बेटा यहाँ पर हम देखेंगे option A, babies should be put on breast milk soon after birth because during the first 2-3 days a yellow coloured fluid known as colostrum is produced. Babies must be fed on it as it is very rich in antibodies and protects our child from infection. WHO recommends exclusive breastfeeding for 6 months.
ऑप्शन बी के लिए आप लिख सकते हैं besides energy children should get protein for growth, calcium for healthy bones, iron for growth and expansion of blood volume. तो ये है बेटा सॉल्यूशन आपका क्वेश्चन नंबर फोर का। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको विकल्प दिया गया है Nutritional deficiency disease may set in if the nutritional needs of young children are not adequately met. List 4 important diseases that can be caused by nutrient deficiency in childhood. यदि छोटे बच्चों में पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति पर्याप्त तरीके से नहीं हुई हो तो उन्हें पोषक तत्वों की कमी से होने वाले रोग हो सकते हैं। उन चार महत्वपूर्ण रोगों को सूचीबद्ध करें जो बचपन में पोषक तत्वों की कमी से हो सकते हैं। इसके विकल्प में आपको जो क्वेश्चन दिया गया है वो है अच्छा स्वास्थ्य है एवं स्वास्थ्य पूरी तरह से अच्छे पोषण पर ही निर्भर नहीं है। वास्तव में बच्चों को विभिन्न रोगों से बचाने में टीकाकरण की भी अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका है। ठीक है, नौ महीने तक के बच्चों को दिए जाने वाले चार महत्वपूर्ण टीकों के पूरे नाम सूचीबद्ध कीजिए। और मैं आपको ये क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, तो देख लेते हैं इसका सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर फाइव में फर्स्ट वाले का आंसर है important deficiency disease that may occur in childhood. First point में आप लिख सकते हैं protein energy PEM leads to growth retardation and infections leading to diarrhoea and dehydration dehydration diarrhoea and dehydration. Second है anaemia cause due to iron deficiency, iron की कमी से। क्वेश्चन नंबर तीन, मतलब पॉइंट नंबर तीन, न्यूट्रिशनल ब्लाइंडनेस। रिजल्ट क्या होता है इसका? Due to vitamin A deficiency, vitamin A की कमी से। और four, rickets and osteopenia are bone related due to shortage of vitamin D and calcium. ठीक है, आपको कोई भी चार देने हैं, यहाँ पर पांच आपको दिए गए हैं, उन पांच में से कोई भी चार आप दे सकते हैं। जो और वाला आंसर है यहाँ पर आपको दिया गया है जिसके अंदर आपको टीकों के नाम बताने हैं। तो सबसे पहले आईसीएमआर ने जिनको दिया है वो है सबसे पहले एज ऑफ चिल्ड्रन, है ना, कि कितना मंथ का है, कितने साल का है, वो चीज़ें, और फिर उसके बाद जो उनको टीका या वैक्सीन दी जाती है उसके बारे में। बर्थ के समय उसे B C G, O P V, H E P B का टीका दिया जाता है। छः सप्ताह का जब बच्चा हो जाता है तो उसको O P V, penta, D P T plus, hep B plus, hep उसको दिया जाता है। दस वीक वाले बच्चे को ओ पी वी, पेंटा की एक डोज और दी जाती है।
चौदह वीक का जब बच्चा हो जाता है तब उसको ओपीवी और पेंटा की तीसरी डोज दी जाती है और नाइन मंथ का जब वो बच्चा हो जाता है तो उसको एमआर यानी कि मिसेल्स एंड रुबेला की डोज दी जाती है। और इनकी फुल फॉर्म बेटा यहाँ आपको स्क्रीन पर दिख रही है, B C G, O P V, D P T, H E P B और एच आई बी। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे क्या पूछा गया है। नदीम पूर्व विद्यालयी बच्चों के लिए एक रेडीमेड परिधान स्टोर खोलने की योजना बना रहा है। इस आयु वर्ग के लिए कपड़ों का चयन करते समय उसे किन चार विशिष्ट विशेषताओं पर विचार करना चाहिए? Nadeem is planning to open a readymade garment store for pre schoolers. What four specific characteristics should be considered while selecting clothing for this age group? तो इसका आंसर बेटा यहाँ पर हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आपको यहाँ पर दिया गया है। The feature of pre school age children's garments are, कोई भी चार आप देंगे क्योंकि दो नंबर का ही प्रश्न है। तो the garment should be able to withstand the wear and tear as children in this age group play a lot. Second, the open part of front should be big और long. Third, should have large and comfortable neckline. Collar in clothing should be avoided. Fifth, design and color should be attractive. Promote self-help features for both child and the mother. Seven, clothes should be made from lightweight material that are pre-shrunk and are easy to care. Cotton is most suitable fabric for preschoolers. It is hygienic, absorbent and easy to launder. Nine, the design features on the ready-to-wear preschoolers dress must provide ease in care. तो नाइन पॉइंट्स हैं, कोई भी चार बेटा यहाँ पर आप लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सात बेटा ये दो नंबर के लिए लास्ट प्रश्न है आपसे जो पूछा गया है। Your sister is a mother of a seven month old infant. Suggest to her two suitable complementary foods. Mention two important guidelines for complementary feeding she should be aware of. इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर सेवन के आंसर में हम लिख सकते हैं complementary food examples egg yolk by seven month starting with half teaspoon, pulse and cereals well cooked separately or in combinations, milk and sugar may be added. Any two जो आप यहाँ पर दे सकते हैं गाइडेंस फॉर कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग, कोई भी दो इसमें से आप दे सकते हैं।
तो फर्स्ट यहाँ पर आपको दी गई है only one food should be introduced at a time, small quantity should be fed in the beginning which can be gradually increase. Third, do not force if the child dislike any food, try something else and reintroduce later. Spicy and fried food should be avoided for small babies. Fifth, all type of food should be encouraged without showing personal dislikes. तो बेटा इसमें से पांच पॉइंट्स दिए गए हैं, कोई भी दो रीजंस आप यहाँ पर दे सकते हैं। अब आता है आपका सेक्शन बी। सेक्शन बी में बेटा तीन नंबर वाले प्रश्न यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे और क्वेश्चन नंबर एट जो कि तीन नंबर में है, इसके अंदर आपको एक विकल्प भी दिया है। तो देखते हैं पहला प्रश्न, the amount of money saved must be invested wisely so that it can be available when needed. Briefly explain any important principle of sound investment. ठीक है बेटा, इसी का ऑप्शन में अगर आप फर्स्ट नहीं करते हैं तो जो क्वेश्चन आप करेंगे वो है your neighbours want to borrow money to buy land adjoining to their house, mention any two sources of credit facility to them. Inform them about the four C's of credit which are commonly used by the lending bank or financial institution for taking decision to give credit. इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर होगा principles underlying sound investment. First, safety of the principal amount. Second, reasonable rate of returns, liquidity, recognition of efforts of world conditions, easy accessibility and convenience, investing in needing commodities, tax efficiency, after investment service, time period and capacity. इसमें से कोई भी छः आप लिख सकते हैं और उनको थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते हैं। और वाले प्रश्न में आप लिख सकते हैं बेटा यहाँ पे main source of credit facilities are commercial bank, cooperative bank and agriculture bank, credit unions, self help group. ठीक है, तो इसके अंदर से किन्हीं भी टू को आप यहाँ पर एक्सप्लेन कर देंगे। और C S, four C S of credits यानी कि जो आपको बताने हैं वो हैं फोर सी एस यानी कि character, means willingness and determination to repay a loan as agreed even though it is a greater cost and inconvenience than the borrower anticipated. Second C में आपका आ जाएगा कैपेसिटी, तो means the ability to meet an obligation when it is due.
एंड इसके बाद थर्ड जो हो जाएगा capital means net worth. Fourth, collateral consists of specific units of capital which are placed as security for a given loan. तो ये हो जाएंगे आपके फोर सीज। देख लेते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन बेटा जो आपसे पूछा गया है तीन नंबर के लिए, वो है clothing for children with special needs should be selected according to their ability in support of this statement. Discuss six characteristics of clothing for physically challenged children. तो आपको सिक्स कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पर आपको दिखाने हैं, तो इसका आंसर मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ पे। Cloth for children with special needs, है ना। तो garments for children with special needs are selecting according to the type of disabilities and the associated difficulties. तो फर्स्ट आ जाएगा comfort is the primary criterion, cotton is the most preferred fabric for summer and velvet, corduroy and coats wool for winters. The garment should be strong to withstand abrasion in case the children use orthotic devices or wheelchair. Second है the garment should be strong to withstand abrasion in case the children used orthotic devices or wheelchairs. Third, garment should have reinforcements at specified areas for calipers and braces. Opening should be easily accessible and easy to fasten, hence Velcro and zipper with keychain are good choices. Garments should be easy to wash, wearing and talking off should be simple and so wider necklines, waist belts with elastics, front open plackets and front pockets can be the preferred choices. 7 में aesthetic appeal in color and print show that the wearer feels good. They should be well stitched yet easy to wear. कोई छः आपको देने हैं और इसके अंदर आपको आठ यहाँ पर दिए गए हैं, तो इन आठ में से कोई भी छः पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन बेटा, तीन नंबर वाले प्रश्न में ये सबसे लास्ट प्रश्न है, यानी कि सेक्शन बी का लास्ट क्वेश्चन है ये। Shalini has received first salary from her new job. Explain the meaning of budget to her to manage income effectively. Guide her by mentioning five main steps to make a good expenditure plan. Answer देखते हैं इसका। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर है budget is the most common planning device for the use of money. A budget is a plan for future expenditure. A family budget gives in detail the income and the expenditure for a month or a year. It mentions all the sources of income during the period and all the items of expenditure under different headings such as food, clothing, housing, entertainment, travel, education, health and medicine and savings.
There are mainly five steps in making a budget. First, list the commodities and services needed. Second, estimate the cost. Third, estimate total expected income. Fourth, bring expected income and expenditure into balance. And fifth हो जाएगा आपका चेक बैलेंस। तो ये हैं आपके फाइव स्टेप्स बजट बनाने के लिए। तो ये होगा आंसर आपके क्वेश्चन नंबर टेन का। अब आ जाते हैं सेक्शन नंबर सी पर। क्वेश्चन इलेवन में बेटा आपसे पूछा गया है, स्वस्थता के समग्र दृष्टिकोण का वर्णन करते हुए रेखा चित्र द्वारा स्वस्थ जीवन शैली के आठ आयाम को आपको दर्शाना है, यानी कि illustrate the eight dimensions of a healthy lifestyle with a diagram describing a holistic approach to wellbeing. इसका आंसर देखते हैं बेटा। सबसे पहले इसका आंसर होगा बेटा dimensions of a healthy lifestyle. First, social aspect, तो this emphasizes the interdependence with others, making friends and having meaningful, satisfying and stable relationship with others. Physical aspects में हम लिख सकते हैं the refers to deliberate choices for a lifestyle that includes adequate physical activity, well balanced diets and good fitness. Third में intellectual aspect, this encompasses the extent to which one engages in creative, stimulating mental activities. Four, occupational aspect, this is concerned with the satisfaction gained from one's work and how much one feels enriched by the work. Fifth, emotional aspects. Uh, fifth आपका इमोशनल एस्पेक्ट्स में आ जाएगा। This is closely related to the degrees of awareness and acceptance that one has of one's feeling. Spiritual aspect, this addresses one's continuous involvement in seeking meaning and purpose of life and living. Environmental aspects, point number 7, that deals with the interaction and interdependence between humans and the environment. Financial aspect, the forces on informed decision making and learning how to manage financial resources wisely, save, invest and plan for the future. और बेटा ये है इसका डायग्राम जो आपको दिख रहा है, बीच में वेलनेस और फिर उसके बाद physical, spiritual, occupational, social, emotional, environmental and intellectual, जिसको हमने अभी अभी डिस्क्राइब किया है, उनको आप यहाँ पर दिखा देंगे। ये डायग्राम आपको बनाना है। देख लेते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में बेटा आपसे पूछा गया है, Kartik has some oil stains on his cotton pant. A, suggest him any two suitable stain removers reagents for removing the stains. Also tell him four general considerations he should keep in mind while removing these stains. Draw suitable symbols for a care label for a ready-made black pen to indicate the instruction do not bleach and dry in shade.
इसके अलावा जो आपका और वाला प्रश्न इसमें आपसे पूछा गया था उसका आंसर हम यहाँ पर देंगे। तो इसी में आपको एक ऑप्शन दिया गया है और वाला प्रश्न आपसे पूछा गया है, वो है Savita wants to get her woollen carpet dry clean to clean the accumulated greases on it. A, name the two most common use solvent for dry cleaning. B, briefly explain the dry clean process to her. C, draw suitable symbols for a care label for a fur coat to indicate the instruction do not iron and use cold water. तो बेटा इसका सॉल्यूशन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 12 में ए पॉइंट का आंसर होगा grease solvents, turpentine, kerosene, white petrol, methylated spirit, acetone, carbon tetrachloride, grease absorbent, bran, fuller's earth, talcum powder, starch, French chalk. इनमें से कोई भी दो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। B, general consideration removal of stains. तो first remove the stain when fresh. Second, identify the stain and use the right procedure for its removal. Third, for a known stain starts with a simple process and move to a complex one. Four, repeated use of Miller reagent is better than one time use of a strong agent. Fifth, wash all fabrics with soapy solution after stain removal to remove all traces of chemical from it. Six, dry fabric in the sun as sunlight act as natural bleach. And sixth, for delicate fabrics, dry out the chemicals on a small portion of fabric. If they damage the fabric, do not use them. ये जो आपको यहाँ पर 7 पॉइंट दिए गए हैं, इनमें से कोई भी 4 आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसके अलावा सी जो आपसे पूछा गया है उसको आप यहाँ पर देख लीजिए, डू नॉट ब्लीच, ठीक है, ड्राई इन शेड, और ये वाला आपके लिए नहीं है। और वाले प्रश्न का जो आंसर है वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो ए का पॉइंट आ जाएगा यहाँ पर, for dry cleaning the most common solvent used are perfluoroethylene, a petroleum solvent or a fluorocarbon solvent. B, when cleaning is done by solvent or absorbent, it is called dry cleaning. It is generally done in industrial establishments and not at the domestic level. The items are brought to the dry cleaner and identified with a tag that includes special instructions. Items are first inspected and treated at a spot board. Customers who identify the stain for the dry cleaner make the cleaning task easier and satisfactory.
Second, additional treatment that many dry cleaners are equipped to do include replacing buttons, doing minor repairs to item, replacing sizing, water repellency and other finished like permanent creases, moth proofing and moth proofing and cleaning fur and leather. Some dry cleaners also clean and sanitize feather pillows, blankets, quilts and carpets and clean the press draperies. ठीक है बेटा, अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। बेटा ये आप लोगों का लास्ट क्वेश्चन है जो कि पूछा गया है चार नंबर में। क्वेश्चन है, आठ वर्षीय सलोनी विभिन्न आकारों की वस्तुओं को क्रम में आसानी से व्यवस्थित कर सकती है। पियाजे द्वारा वर्णित संज्ञानात्मक विकास की इस अवस्था को पहचानिए। इस अवस्था की किन्हीं तीन विशेषताओं को उदाहरण सहित समझाइए। तो eight year old Saloni can easily arrange item of very varied size in serial order. Identify this stage of cognitive development described by Piaget. Explain any three characteristics of this stage with examples. इसका आंसर देखते हैं बेटा। इसमें आप लिख सकते हैं the concentrate operational stage seven to eleven years, this stage corresponds to the stage of middle childhood. Characteristics में आप लिख सकते हैं the child can now mentally reverse performed action and focus on multiple dimension और aspects of a problem at the same time. Example of pouring water into another glass. She or he can reason that when the water is poured from the wide glass to the narrow glass, the amount of water does not change because nothing was added. Second, the children at this stage are less egocentric. They see that different people can see the same event in different ways because of different situations and different sets of values. This help in the development of emotions, especially emotions of sympathy and empathy. Third हो जाएगा बेटा, the child develops a stable number concept. She he understand how much quantity a particular number signifies and does not make errors in counting. She or he can understand that a particular object can belong to a number of different categories. Example of fruits. Fruit can be classified as those with seeds and those without seeds. The same sets of fruits can also be classified as fruits that grow in winter and those that grow in summer, and also on the basis of their taste, sweet or sour. Thus, the same fruit would belongs to different sets which each criterion of classification. तो बेटा ये है आपका, अ, तीन पॉइंट्स जो दिए गए हैं आपके आंसर में क्वेश्चन नंबर थर्टीन के।
बेटा आशा बेटा आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, समझ आई होगी, क्वेश्चन का पैटर्न समझ आया होगा, आंसर किस तरह से देने हैं समझ आए होंगे। तो बेटा मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।